नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी निउस में आपका स्वागत है खबरों के ओर बने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर दोमिसाहिल नीती हटाने पर जारी रहेगा आंदोलन लिहार में PFI के ठिकानों पर NIA और ATS की रेट इंटर पास अल्व संख्यक छात्राएं 15,000 रुपए लेने के लिए कड़े अपलाई सोलर स्ट्रीट लाइट योजना की सुस्ती पर मंत्री नाराज असकर की टीम इंडिया को दिया वर्ल्ड कप में जीत का गुडुमंद इसके साथ ही बरते हैं शाम तक की बड़ी खबरों के ओर वस्तार से विरोध में 11 जुलाई को सरकों पर उतरनी का फैसला लिया गया बतादे कि 11 जुलाई को सिक्षक अभ्यर्थियों के द्वारा वधान सभा कभी घेराओ किया जाएगा। द्वारा दर्भंगा में बहीरा थाना चेतर के छुटकी बाजार से एक संदिक्द युवक को भी गिरफतार किया गया है जो पटना में रहकर पढ़ाई करता था। सिर्फ मैं महा में 34,400 सरसट अपरादियों को गिरफतार किया गया है जो के पिछले दो सालों में किये गए गिरफतारी के आंकरे से तीन गुना अधिक है वहीं मैं महा में किये गए गिरफतारी में 1130 कुख्यात अपरादी शामिल है तो वही 15 नकसली भी पकड़े गया है। साथ बम और 101 डेटोनेटर की बरामदगी की गई है प्लस के द्वारा 3,19,000 लीटर अवैट सराब और 1,963 किलो ग्राम गांजा भी बरामद किया गया है। पुरी तरह से सक्रिय होने के बाद बिहार के कई जिलों में लगातार बारिश हो रही है। जल संसाधन विभाग के द्वारा स्थिती से निपटने के लिए इंजिनेरों समेद को और मजदूरों को मुस्तैत कर दिया गया है। और साथी नदियों के स्थिती पर भी नजर बनाई रखी जा रही है। आपके जानकारी क्लिवतादी के राजे में मौनसून की बारिस अगले एक सप्ता तक हलकी वत तेजगती में होती रहेगी। पटना के मरीन राइव के तरज पर बागमती के तटको किया जाएगा विक्सत विहार के जल संसाधन वसूचना एवं जनसंपर्क मंतरी संजय कुमार जा के द्वारा बहातुर प्रखन की स्तिम्रा निहारपूर पंचायत के चपरिया गाहों में बागमती नदी के किनारे ब आतिन रहे पका घाट के कारे को जल से जल पूरा करने का नर्देश भी दिया वहीं अधिकारियों नोने बताया के एक सफ्ता के अंदर काम को पूरा कर लिया जाएगा इसके साथ ही संजय कुमार जाक के दौरा अधिकारियों से इसके आस पास के एलाकों को हड़ा-बरार कर दिशा में पौधे लगाने का भी नर्देश दिया और साथ ही अधिकारियों को घाट को और अधिक सम्तल करने को कहा ता कि लोग आसानी से टहल सकेंगे बिहार में 900 से जाधा अधिकारियों के ट्रांसफर ओर्डर हुए जारी बितदन यानी कि शनिवार देर रात राजिस सरकार के दोरा कई विभागों में कई अधिकारियों का तबादला किया गया जिसमें 175 राजिश्व अधिकारियों और 261 सहायक कर आयुत समेत कई महकमों के अधिकारी शामिल है बतादी के अंचलादीकारी और राजश्व अधिकारी के अलावा प्रभाडी चकबंधी प्दादीकारी सहायक बंदोबस प्दादीकारी और भूमी सुधार उपसमार्ता का भी पद्श्थापन किया गया है लेकिन इसमें सबसे खास बात या है कि इनमें से अधिसंख्य अधिकारी बिहार राजश्व सेवा के हैं बतादी कि राजश्व एवं भूमी सुधार विभाग के दोरा 23 अनुमंडल में नई प्रभारी चकबंदी का पदस्थापन किया गया है वही राजश्व विभाग के दोरा विशेश सर्विच्छन वाले जिलो के विविन बंदोबस्त काड़यालों में 61 प्रभारी सहायक बंदोबस्त अधिकारियों को तैनात किया गया है इसके लावा वितवानेचे के 261 सहायक कड अयुक्त का स्थान तरन किया गया है राजश्व एवं भूमी सुधार वि विवा को लोटा दी गई है जो वर्सो से विवाग में अंच्राधिकारी या अने पदोपर कारेरत है 15 कोशागरों में नए कोशागार पदाधिकारियों के तैनाती की गई है वहीं AIG का ने लंबन वापस लिया गया है और संताव अनरजश्ट्वार का तबादला किया गया और साथ ही उसका ठेला भी काफी छतिग्रस्त हो गया वहीं लोगों की भीर को देख ट्रॉक डाइवर मौके से फरार हो गया जिसके बाद लोगों के द्वारा मुख्य सरक पर जम कर हंगामा किया वहीं गुसाई लोगों ने ट्रॉक ड्राइवर के भागने के बाद को डी लूट गया हाला कि जब इस बात की जानकारी पुलिस को दी गई तो मौके पर पहुंची पुलिस के द्वारा लोगों को कोल रिंग लूटना बंद करवाया गया वहीं घायल सफाई कर्मी को आनन फानर में रेफरल अस्परदाल भी भरती कराया गया जिसके बाद उसकी हालत क गंभीरता को देखते वे उसे नेपाल के प्राइवेट नर्सिंग होम में भरती कराया गया है फिलाल पुलिस आगे की काड़वाई में जुटी है आपकी जानकारी के लिबता दे कि घायल सफाई कर्मी की पहचान रानी गंश ठाना चेतर के खरक पंचायत वार्ट दो नर्मान धीमी गती से चल रहा है उनमें बिहार की राजधानी पटना जिले में बार बक्तियार पूल थर्ड बड़ी रेल लाइन बिहार सरी बर्भिग का नई रेल लाइन गया जिले में बंधुआ परमार रेल लाइन हाजिपूर सुगौली रेल लाइन छपड़ा संख्यक शात्राइं 15,000 रुपए लेने के लिए कड़े अपलाई विहार सरकार के दोरा बाली का ससक्तिकरन तथा उनके सैच निक्विकास के लिए चलाई जा रहे मुख्यमंत्री अल्वसंख्यक विद्यार्थी प्रोथसाहन योजना के तहट वर्स 2023 में प्रथम श्रेणी से इंटर्मीडियेट पास शात्राओं को 15-15,000 की प्रोथसाहन राशी दी जारी है ऐसे में विस सभी अल्वसंख्यक शात्राएं जिन्होंने वर्स 2023 में इंटर प्रथम श्रेणी से पास किया है वह इसका लाब उठा सकते हैं इसकी उजना का लाब पाने के लिए पार देखो अपना देश के तहट भारत कर ट्रेन की शुरवाद की जाएगी बतादे किस परेटर ट्रेन की शुरवाद 22 जिलाइस को होने वाली है जो की बेतिया से खुलेगी और सगौली रामगरवा रक्सो सीता मधी दर्भंगा स्तमस्तिपूर मुझपरपूर मुकामा, क्यूल, जाजा, जस्टी, मध्यपूरा, जामतारा, चितरंजन, आसंसोर, आत्रा एवं हिजली स्टेशन पर तर्थ यात्रियों को ट्रेन में सवार होने के लिए रुकेगी आपके जानकारी के लिए बता दे कि आप इस परेटर ट्रेन से तिरुपती, यात्रा केरने के लिए आपको 32,75 रुपए देने होंगे एक चुप परेटक, यात्रा संबंधि, विस्तर जानकारी एवं बुकिंग के लिए आयर CTC, बिसकोमान, टावर, चौथा, तिल्ला, पश्मी, गांधी, मैदान, पटना, एक या दूर्भा, संख्या, 8595937726 या 8595 कर सकते हैं, या आयर CTC की वेबसाइट पर www.irctcturism.com पर जाकर बुकिंग करा सकते हैं, सोलर स्ट्रीट लाइट, योजना की सुस्ती पर मंत्री नराज, पीते दिन सनिवार को पंचायती राजमंत्री मुरारी गौतम के दौरा अपनी अध्यक्षता में आयोजित हुई समि इचा बैठक में, राज्य की पंचायतों में सोलर स्ट्रीट लाइट योजना के क्रियानवन में होड़ही सुस्ती पर नराजगी जताई गई है, उन्होंने कहा कि सोलर स्ट्रीट लाइट लगाने की प्रगती जिलों के प्रतेग पंचायत के आठ वौड के हिसाब से काफी कम है, ऐसे में इसमें तेजी लानी की आवश्कता है, उन्होंने कहा कि लाइटों के नरक्षन के पश्चात, पंचायत अस्तर से एवंग पंचायत के वाडों में अदिस्ठापन के पश्चात जिलासतर से एजंसियों को रार्शी भुगतान में कोई देरी न की जाए, इसक इसकी सूचना दें आज से तीन दिनों तक सीयम नितीश करेंगे पार्टी सांसुदों से मुलाकात। मुख्यमंत्री आवास पर होगी इस मुलाकात को लेकर मंत्री विजय कुमार चौधरी के दोरा बयान देते वे कहा गया कि यह समानी खटना है। को लेकर आज विकासल अंसान पार्टी के सुप्रीमों बिहार के पुर्व मंत्री मुकेश सहनी के दोरा उत्तर प्रदीश की अयुद्या में पार्टी के एक कारिक्रम में शामिल होनी के लिए जाने के दोरान बक्सर में मीडिया से बाचित करते वे अपनी प्रतिक्रिया दी उन्होंने कहा कि यह सरकार का अपना प्रक्रिया है सक्षक अपने अधिकार के लिए रोड पर उतर रहे हैं इसलिए सरकार को यहां पर समझदारी से काम लेना चाहिए सरकार को सक्षकों से बात करनी चाहिए और उनकी जरूरतों को पूरी करनी चाहिए क्योंकि हमारे सक्ष टीम इंडिया को दिया वर्ल्ड कप में जीत का गुरुमंत्र तीन महीने और एक हफते बाद टीम इंडिया अपने 2030 वर्ल्ड कप अभियान के शुरवाद करने वारी है ऐसे में भारत के प्रवे कप्तान गावश्चकर के द्वारा 2003 विश्व कप में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ महारत की शुरवाद को फाइदी मन्द बताया गया है उन्होंने कहा कि अगर आपको आपको आखरी मैच में ऑस्ट्रेलिया से खेलना होता तो यह और भी मुश्किल होता मुझे लगता है कि पहले अच्छे टीमों के खिलाफ खेलना हमेशा फाइदी मन्द होता है अगर आपको विश्व कप में अच्छा परिनाम नहीं मलता है तो आपके पास बाद में मौके होते हैं अगर आप बाद में किसी कमजोर टीम के खिलाफ खेलते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि आपको कहां खुद पर काम करने की जरूरत है और आपको कितने बर स्कोर की जरूरत है उन्होंने कहा कि 1983 में हमने पहला मैच वेस्ट इंडीज के खेला था वह मौजुदा चैंपियन थी और हमने उने हड़ा दिया था यह दो दिवसीय मैच था क्योंकि पिवार को पिट्रोल डीजल के रेट जारी किये गए इसके बाद राद धानी पटना में आज पिट्रोल 107.24 रूपे और डीजल जहां पिट्रोल 119.26 रूपे प्रति लीटर और डीजल 6.2-3 रूपे प्रति लीटर के दर से मिल रहा है बिते देने मादरा पूचे का सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने पज़ाब हमें हमारी कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है जिन्होंने मादरा पूचे का सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है आपके नुसार अल्व संख्यक छात्राओं के लिए सरकार के द्वरा चलाई जा रही योजना कितना फाइदे मंद है आपने जाब हमें अमारी कमेंट सेक्शन में लिकर जरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहाने के लिए देखते रहे हैं बिहारी न्यूज और साथ ही अगर आप यूटूब से देखरें चलाग को सब्सक्राइब करना और फेस्बूक से देखरें तो बेस को फॉलो करना न भूले थन्यवाद